सब्सक्राइब कीजिए learnbasics को और बेल आइकन को दबाइए कुछ नया सीखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं विश्व। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि microsoftword में एडिट रैप पॉइंट क्या होता है। ठीक है, microsoftword पर बेसिक से लेकर एडवांस तक के वीडियोस देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक दिया है, वहां से जाकर के आप वो वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर microsoftword का पेज ओपन है और यहाँ पर हमने कुछ टेक्स्ट लिए हुए हैं और एक इमेज हमारे पास है। ठीक है, और हमने यहाँ पर रैप टेक्स्ट जो है वो अप्लाई किया हुआ है। अब हम समझना है कि एडिट रैप पॉइंट क्या होता है। ठीक है, तो चलिए इमेज को सेलेक्ट कर लेते हैं। तो जब आप इमेज सेलेक्ट करेंगे तो ऊपर एक नया टैब दिखाई पड़ेगा, ये है फॉर्मेट टैब। ठीक है, फॉर्मेट टैब पे क्लिक करिए तो नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। आपको राइट साइड में जाना है रैप टेक्स्ट पे। ठीक है, रैप टेक्स्ट पे जाना है, इसके ड्रॉप डाउन पे क्लिक करिए और यहाँ पर देखिए ये है एडिट रैप पॉइंट का ऑप्शन। लेकिन इसको अप्लाई करने से पहले एक बात बता दूं कि ये आपको तभी इनेबल हो, मतलब इनेबल दिखाई पड़ेगा जब इनमें से कोई एक आपने अप्लाई किया होगा ऊपर की तरफ से। ठीक है, अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर टाइट वाले पे हमने अप्लाई किया हुआ है, स्क्वायर पे अप्लाई कर हुआ होगा या टाइट पे अप्लाई हुआ होगा, किसी पर भी एक पे अप्लाई हुआ होगा तभी ये इनेबल दिखाई पड़ेगा। अगर इनमें से कोई मतलब अप्लाई नहीं है तो ये इनेबल नहीं दिखाई पड़ेगा, यहाँ पर ये हाईलाइटेड नहीं दिखाई पड़ेगा। ठीक है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आपको एडिट रैप पॉइंट करना है तो पहले आपको इनमें से एक अप्लाई करना होगा, उसके बाद आप दोबारा जब जाएंगे तब यहाँ पर ये आपको इनेबल दिखाई पड़ेगा। ठीक है, अब चलिए जान लेते हैं कि एडिट रैप पॉइंट है क्या। देखिए जब इस पर हम क्लिक करते हैं तो देखिए क्या होता है। आप देखेंगे कि इमेज के चारों ओर छोटे छोटे डॉट्स आपको दिखाई पड़ने लगे। ठीक है, इसकी मदद से क्या कर सकते हैं आप, टेक्स्ट को अपने हिसाब से आप बोल्ड कर सकते हैं। ठीक है, कैसे, जैसे मान लीजिए कि ये टेक्स्ट जो है, सॉरी ये जो डॉट है इसको हमने यहाँ से पकड़ा और देखिए एक ऐसा एरो बन के आ जाएगा, सॉरी एक ऐसा मतलब ट्रायंगल बन के आ रहा है यहाँ पे। अब इसको जब हम यहाँ पे छोड़ेंगे तो आप देखिएगा क्या होता है। ये देखिए टेक्स्ट जो थे वो इसके हिसाब से एडजस्ट हो गए। ठीक है, एडजस्ट हो गया। इसी तरीके से आप कहीं भी एडजस्ट कर सकते हैं। इन पॉइंट्स को आप पकड़िए और यहाँ पे उठा करके यहाँ पर कर दीजिए तो ये देखिए इस तरह से एडजस्ट हो गया। ठीक है, तो इस तरीके से आप कहीं भी एडजस्ट हो सकते हैं, कर सकते हैं। ये डॉक्यूमेंट को और मतलब अपने हिसाब से आप जो डॉक्यूमेंट में जो टेक्स्ट होते हैं पिक्चर के साथ उनको अपने हिसाब से आप मतलब डिजाइन कर सकते हैं इस ऑप्शन की मदद से। ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं एडिट रैप पॉइंट। ठीक है, कहीं भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए इधर है, मान लीजिए लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं, इसको हमने यहाँ से पकड़ा और नीचे हमने यहाँ पे एडजस्ट कर दिया तो आप देखिए यहाँ से ये हट गया। तो कहीं पर भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। अच्छा, जब आपका काम पूरा हो जाए तो कहीं भी बाहर क्लिक कर दीजिए और ये हट जाएगा। ठीक है, तो ये है आपका एडिट रैप पॉइंट।